बहु कहां मर गई अंदर से आवाज आई जिन्दा हूं माजी तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई कब से पूजा करके बैठी हूं ला रही हूं माजी बहु चाय के साथ भजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर क्या मारोगी मुझे बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूं सास ने कहा रहने दे अब बना दिया है तो खा लेती हूं सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने बहु मा जी मुझे कपड़े धोने हैं मैं जाती हूँ बहु दरवाजे के पास शिपकर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खतम कर दी बहु मुस्कराई और काम पर लग गई दोपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल लाई फूखे मारोगी क्या बहु आई सामने खिटड़ी रख दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे इसे नहीं खाना है इसे ले जाओ बहु ने कहा आपको डॉक्टर ने दिन में खिटड़ी खाने को कहा है खाना तो पड़ेगा ही सास भू बनाते हुए हाँ तू मेरी मा बंजा बहु फिर मुस्क्राय और चली गई आज इनके घर पूजा थी बहु सुबह चार बज़े से उठ गई पहले सनान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साफ की पकवान और भोज बनाया सुबह के दस बज़ गए अब सास भी उठ चुकी थी बहु अब पंडिज जी के साथ भगवान के वस्तर तैर कर रही थी आज आफिस की छुट्टी भी थी उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू ही सास चिलाती बहु ये नहीं है बहु वो नहीं है बहु दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दुपहर के तीन बज गए थे आरती की तैरी चल रही थी पंडिज जी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हाथों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी थाली हाथों से गिर पड़ी सायद भोज बनाते हुए बहु के हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरह तरह की बातें करने लगें कैसी बहु है, कुछ नहीं आता, एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती, ना जाने कैसी बहु उठा लाए, एक आरती की थाली भी समाल नहीं सकती, इसके पती भी गुस्सा हो गया, और सास चुप रही, कुछ नहीं का, बस यही बोलके छोड़ दिया, सीख रही है, सब सीख जाएगी दिरे दिरे अब सबको खाना परोसा जाने लगा बहु दोड़ दोड़ के खाना देती फिर पानी लाती करीब 87 असी लोग हो गये थे इधर दो नौकर और बहु अकेली फिर भी वहां सारा काम बहुत ही अच्छे तरीके से करती अब उसकी सास और कुछ आच्छ परोस के लोग खाने पर बैठे बहु ने खाना परोसना शुरू किया सब को खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक से नहीं डाला किया एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बात कैसे समालेगी इस घर को आच्छ परोस वालों को तो जानते ही हो ना सहाब वो बस बहाना ढोंडते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब सुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहु है ये वो वगएर वगएर दिन का खाना हो चुका था अब बहु बरतन साफ करने नौकरों के साथ लग गई रात में जगराता का कारिकम रखा गया था बहु ने भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास जोर से चिलाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तो मत गा वापस आजा बहु मुस्कराई और गाने लगी सबने उसके गाने की तारीफ की पर सास मूँ फुलाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कराई और चली गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के आफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक कर रहे थे उसका पती चिलाता थुआ बरफ लाओ तो सास चिलाती यहां डाल नहीं है फिर चिलाता कोल्डिंग नहीं है पापड ले आओ इधर उधर आखरी में उसके पती की सराफ गिर गई उसके एक दोस्त पर और बोतल तूट गई पती गुस्से में दो जाफड अपनी पत्नी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देख कर नहीं चल सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग दिखने लगे उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार पुरा मूड खराब कर दिया यहां नहीं बुलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अनपड़ गवार बीवी ला रखी तुने उसे तो महमानों की इज़्जत और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेज्टी कर दी अब आजपडोस की ओड़तों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम्हारी बहुने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी साधी करा दो छुटकारा पाओ इस गमार से सास उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थप्ड़ मारा और कहा अरे नालायक तुमने मेरी बहु कुमारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी टांग तोड़ दोंगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे कि उसकी माने घूरते हुँ कहा कहा चुप बिलकुल चुप यहां दारूपी ने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पाटी करनी है कैसे संसकार दिये हैं तुम्हारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जड़ा इधर आओ चपल से मारूँगी अगर मेरी बहु को किसी ने सद भी कहा तो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसलिए मारा कि तेरी सराब तूट गई पापी वो बच्ची सुबच चार वजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुबह से नास्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सबकी बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के काम में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते से मारूंगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस्त चुपके से किसक लिए अब सास बहू के कमरे में गई और बहू का हाथ पकड़कर बाहर लाई सब के सामने कहने लगी किसने कहा था अपनी बहू को घर से निकालके दूसरी बहू ले आना तेरा सामने तो आओ कोई सामने नहीं आया फिर सास ने कहा तुम जानते भी हो इस लड़की के बारे में ये मेरी मा भी है बेटी भी मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डाटती है और बेटी इसलिए कभी कभी मेरी दिल की भावनाय समझ जाती है मेरी दिन रात सेवा करती है मेरे हजार ताने सुनती है पर एक सब्द भी गलत नहीं कहती ना सामने ना पीट पीछे और तुम कहते हो दूसरी बहू ले आओ याद है ना छुटकी की दादी अपनी बहू की करतूत सास ने गुस्से में पडोस की महिला को कहा अभी पिछले हकते ही तुम्हें मिया वीवी भूखे छोड़ने गुमने चले गए थे मेरी इसी बहू ने साथ दिनों तक तुम्हारे घर पर खाना पानी यहां तक की तुम्हारे पैर दवाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो जाहिल तो तुम सब हो जो कोईले और हीरे में फरक नहीं जानते अगर आइंदा मेरी बहू के बारे में किसी ने एक लबजी बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा क्योंकि ये मेरी बहू नहीं है मेरी बेटी है बहू सिस्कियों लेते हुए फिर कमरे में चली गई सास ने एक प्रेट उठाई और भोजन परोसा बहू की कमरे में खुद ले गई सास को भोजन लाते देखा तो बहू ने कहा अरे माजी आप क्या कर रही हो मैं खुद ले लेती सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा डर मत इसमें जहर नहीं है मार नहीं डालूँगी तुझे तुझे नई सास चाहिए होगी पर मुझे अभी भी तू ही मेरे घर की बहु चाहिए बहु ने अपनी सास को रोते हुए गले से लगा लिया सास भी रो दी पहली बार और कहा चल खाना खाले फिर मजा करते हुए कहा फिर मेरे पैर दवाने चले आना और ये ख्याल मन में मत लाना कि सास पैर बोलती है किसी दिन मैं इसका गला दबा दूँगी क्योंकि कभी मैं भी यही सोचती थी दोनों खूब हसने लगती है कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते कड़वी होती है तो दोस्तों अगर कहानी आपको अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो प्लीज जिरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और सपोर्ट करें धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए नमस्कार